हेलो एवरीवन, सो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने bank account के साथ online aadhar card किस तरह से लिंक कर सकते हो। दोस्तों इसमें आपको जो है कि बहुत प्रोसेस बताया गया है। आप जो है कि नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हो, एटीएम मशीन के थ्रू कर सकते हो, या फिर आप एसएमएस के थ्रू भी कर सकते हो, या फिर आप जो है कि वेबसाइट के थ्रू कर सकते हो, aadhar card का ई Kyc के थ्रू यानी कि आधार ओटीपी के थ्रू भी कर सकते हो। तो किस तरह से लिंक करना है, क्या इसका प्रोसेस है, ये सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को फटाक से एक लाइक कर देना है और यार चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना। सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है बिरजू कुमार, आप देख रहे हैं TECH HINDI WITH BIRJU। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या फिर पीसी लैपटॉप जो भी यूज़ करते हैं आपको ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। एंड ब्राउज़र को ओपन करने के बाद यहाँ पे यदि आप मोबाइल में ब्राउज़र को ओपन कर रहे हो तो यहाँ पे आपको थ्री लाइन दिख रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको जो है कि इसे डेस्कटॉप मोड में इनेबल करना है, जो कि मैंने यहाँ से पहले से ही करके रखा है। यहाँ पे आप देख सकते हो डेस्कटॉप साइट, तो यहाँ पे आपको इस बॉक्स में टिक कर देना है। सो मैंने यहाँ पे जो है कि ऑलरेडी यहाँ पे टिक करके रखा था, मैंने आप लोगों को दिखाने के लिए मैं यहाँ पे फिर से टिक कर रहा हूँ। सो उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएंगे, यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। यहाँ पे आप जो है कि जिस भी बैंक का आप जो है कि आधार लिंक करना चाहते हैं तो उसी बैंक का नाम यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। तो जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पे UCO🔥Bank का कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे यूको टाइप कर देता हूँ, you C O. उसके बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है आधार लिंक और आपको सर्च कर लेना है। सो सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएंगे, तो यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जरूरी नहीं है कि सभी बैंकों का होगा, यहाँ पे आप जो है कि किसी किसी बैंक का कर सकते हो यहाँ से, या फिर किसी का जो है कि आप नहीं भी कर सकते हो। तो सभी बैंकों का नहीं होता है। फिलहाल मैं यहाँ पे UCO🔥Bank का ही बता रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे टोटल आपको चार ऑप्शन दिया जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे पहला स्टेप जो है कि आप इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हो। किस तरह से कर सकते हो चलिए मैं इसका प्रोसेस आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे इंटरनेट बैंकिंग को ओपन करना है UCO🔥Bank का, और यहाँ पे आपको टैब पे जाना है, रिक्वेस्ट टैब पे, और वहाँ पे जाके आपको click on link of Aadhaar number पे जाना है। वहाँ पे जाने के बाद आपको जो है कि बारह डिजिट का आधार नंबर इंटर करना है। टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है और आपका आधार नंबर जो है कि लिंक हो जाएंगे। और यदि आप एसएमएस के थ्रू लिंक करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको एसएमएस का भी फैसिलिटी दिया गया है। तो सबसे पहले आपको इस वाले नंबर पे एक एसएमएस जो है कि करना है। एसएमएस में आपको टाइप करना है, यहाँ पे आप देख ही सकते हो यूको आधार और बारह डिजिट का आधार नंबर और अकाउंट नंबर इंटर कर देना है और आपको जो है कि सेंड कर देना है इस वाले नंबर पे। यहाँ से भी आप अपने aadhar card को लिंक कर सकते हो अपने bank account के थ्रू।
और यहाँ पे आपको जो है कि एक एटीएम का भी फैसिलिटी दिया जाता है। यदि आप एटीएम के थ्रू लिंक करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो। तो यहाँ पे प्रोसेस बताया गया है। सबसे पहले आपको अपने एटीएम या डेबिट कार्ड को स्वाइप करना है UCO🔥Bank के एटीएम मशीन में, और वहाँ पे आपको जो कि ऑथेंटिकेट विथ पिन वाले ऑप्शन पे जाना है। वहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे अदर सर्विसेज पे जाना है एंड यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है आधार सीडिंग। वहाँ पे जाके अपने 12 डिजिट का आधार नंबर इंटर करना है। टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे क्लिक ऑन सबमिट पे आपको सेंड कर देना है। यहाँ पे भी आपका आधार नंबर जो है कि लिंक कर दिया जाएगा। और यदि आप मोबाइल के थ्रू जो है कि लिंक करना चाहते हो घर बैठे, तो उसके लिए यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिया जाता है। यहाँ से आप बिना नेट बैंकिंग, बिना मोबाइल बैंकिंग, बिना एटीएम जाए, बिना ब्रांच जाए, या फिर आप जो है कि बिना एसएमएस किए यहाँ से आप जो है कि लिंक कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको फोर्थ नंबर पे दिया गया है OTP based e KYC for customer. यहाँ पे आपको क्लिक करना है। सो चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन जो है कि दिया गया होगा। तो पहला यहाँ पे आप देख सकते हो आधार ओटीपी Kyc। तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट में जो है कि यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर जो है कि इंटर करना होगा और यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर और यहाँ पे आपको रजिस्टर मोबाइल नंबर इंटर करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक करना होगा। सो चलिए मैं आपको पूरी स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ किस तरह से आप लिंक कर सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं अपना अकाउंट नंबर इंटर कर लेता हूँ और आधार नंबर। तो गाइज यहाँ पे मैंने जो है कि अपना अकाउंट नंबर, यहाँ पे आधार नंबर, यहाँ पे रजिस्टर मोबाइल नंबर जो है कि इंटर कर दिया है। आपको भी यहाँ पे रजिस्टर मोबाइल नंबर इंटर करना ही होगा। और अभी तक आपने इसका अकाउंट ओपन नहीं किए हो तो उस पर मैंने पहले ही वीडियो बनाया, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। वहां से आपको जो है कि अकाउंट ओपन करना है, आपको account number, customer ID instantly मिल जाएंगे। साथ ही साथ वहां पे आपको एक फ्री में वर्चुअल कार्ड भी वहां पे आपको दिया जाता है। तो उस वीडियो का लिंक जो है कि मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में देखे रखा है, तो वहां से जाके आप उस वीडियो को देख सकते हो। सो सारा कुछ फिल करने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रोल डाउन करते हुए नीचे आना है और यहाँ पे आपको एक सबमिट का ऑप्शन दिख रहा है। चलिए मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ। सो उसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक करना है। चलिए मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। सो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो फेल्ड अकाउंट नोट फाउंड, तो यानी कि मेरा आधार नंबर जो है कि यहाँ से लिंक नहीं हो रहा है। ये इसलिए हो रहा है क्योंकि मैंने अपने अकाउंट का जो है कि फुल Kyc नहीं करवाया था, जिसके कारण यहाँ पे मेरा आधार नंबर जो है कि लिंक नहीं हो रहा है। तो यदि आपका जो अकाउंट में Kyc है और आपके aadhar card के साथ मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, मतलब कि मेरा अकाउंट जो है कि ऑनलाइन ओपन किया था और मैंने बहुत ही दिनों से जो है कि मैंने इसे यूज नहीं किया था, जिसके कारण मेरा अकाउंट ही यहाँ पे क्लोज कर दिया है, इसलिए ये इंटरफेस आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे। और यदि आपका आधार नंबर लिंक नहीं है तो यहाँ से आप कर सकते हो, एक बार आप ट्राई कर सकते हो, उसके बाद यहाँ पे आप मुझे कमेंट कर सकते हो। अगर आपका इसमें से सक्सेस हो जाता है तो 100% आपका जो aadhar card का है इसमें लिंक हो जाएंगे ऑनलाइन ही।
सो गाइस, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि इसमें आप जो है कि aadhar card किस तरह से लिंक कर सकते हो। दोस्तों मैंने इस बैंक का जो है कि मैंने UCO Bank का जो है कि मैंने यहाँ पे लिंक करके दिखाया, लेकिन यहाँ पे मेरा लिंक नहीं हुआ क्योंकि मैंने इस अकाउंट को ऑनलाइन ओपन किया और अभी तक मैंने इस अकाउंट में जो है कि कोई भी Kyc नहीं किया, यानी कि मैंने ब्रांच में विजिट नहीं किया Kyc के लिए। दोस्तों यदि आप इसका अकाउंट online open करना चाहते हो तो इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे UCO Bank का। इसमें आपको अकाउंट नंबर वगैरह, कस्टमर आईडी वगैरह और साथ ही साथ आपको एक वर्चुअल डेबिट कार्ड जो है कि सारा कुछ आपको इंस्टेंटली दे दिया जाता है, वहीं पर आपको मिल जाएंगे। और इसका वीडियो Kyc जो है कि घर बैठे कंप्लीट कर सकते हो, यानी कि फुल Kyc के लिए आपको ब्रांच में विजिट करने की ज़रूरत नहीं, आपको कहीं जाना नहीं होगा, कोई भी फॉर्म फिल करने की ज़रूरत नहीं, आप घर बैठे ही इसका वीडियो Kyc कर सकते हो। मैंने उस पर भी वीडियो बनाया तो उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहां से जाके आप उन दोनों वीडियो को देख सकते हो। सो I hope कि ये वीडियो से आपको थोड़ी बहुत नॉलेज मिल गए होंगे। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।